हेई गाईज वेलकम बेक अगेन ओन चैनल साबुन का इन्वेंट वाओ उसको तो सालो बीट गए लेकिन कि आप जानते हैं कि दुनिया का सबसे मेंगा साबुन कौन सा है और कि आप जानते हैं कि दुनिया में हर साल कौन से दिन पर ग्लोबल हेंडवसिंग डे सेलिब्रेट किया जाता है तो आईए जानते हैं साबून के कुछ SFX के बारे में और कुछ इसके इन्वेंशन के बारे में मेरे साथ मैं हूँ विसाहल और आप देख रहे हैं होम स्टेग दुनिया के आएक हिस्सों में ऐसी वनस्पती पाई जाती है जो कि साबून की तरह ही exactly काम करती है इन्हें गिले सरी पर लगाने से जाग भी निकलता है और सफाई भी होती है कुछ सदियों पहले तक अमरीका के आदिवासी इसी तरह की वनस्पती का यूज नाने के लिए करत है जब वहां बारिस होती है तो पानी में साबून जैसा जाग बनने लगता है और कई बार तो यह जाग कई फिट उंचाई तक पहुंच जाता है पुराने समय का नाने का तरह का आज बले यह अजीब लगता हो लेकिन पहले लोग अपने सरीर पर गिली राक लगाते थे औ और बाद में पानी से ना लेते थे देखने और सुनने में चाहे कितना भी अजीब लगता हो लेकिन राक और तेल का मिक्सचर शरीर को उसी तरह कर देता है जैसे आज साबून करता है हमारे देश में तो आज भी सोचक्रिया के बाद राक से हाथ दोने को ज्यादा सुद मा कर उसे लगातर चलाया और बाद में उपर से उसमें नमग मिला दिया और इस प्रोसेस के एंड में दहीं जैसी चीज तेयार हो गई उस टाइम पर साबून ऐसे हुआ करते थे जब यह चीज ठंडी होती थी तो उपर का हिस्सा कड़ा हो जाता था उसे साबून के सेफ में साबून का एक अजिपसा सच ये भी है कि अगर इंसान का डेट बोडी जो जमिन के नीचे गाड़ी जाती है वो एक फिक्स टेंपरेचर और नमी पर पड़ी रहे तो वो भी साबून जैसे केमिकल में चेंज होने लगती है कुछ लोग इसे ग्रेव वेक्स कहते हैं एसी कबर में से मोम जैसी चीजे निकलने लगती है केमिकल जांच के बाद पता चला है कि ये चीज लगबग वेसी ये जैसी के ब्रेकिंग सोडा में ग्रीस मिलाने के बाद बनता है ये जानकारी दुनिया को तब पता चली जब विलियम वन एलेन वोगन नाम के सोल्डर जो अम अमरिका के मेजर सोप मेकिंग का जो फॉर्मिला मिला उससे लोगों को काफी संतुष्टी हुई इस रिजन से साबुन बनाने के फॉर्मूले में उस टाइम पर खास चेंजिस नहीं हुए बाद में तीन अजा साल बाद आंद्रे पियर्स ने सन 1789 में एक एसा ट्रांस्पर एन गेंबल कंपनी में साबुन का प्रोडक्शन का काम चल रहा था और उस प्रोडक्शन मशीन की देखरेक करने वाला स्टाफ लंच ब्रेक पर जाने से पहले उस मशीन को बंद करना बुल गया इसका रिजल्ट यह हुआ कि सोल्योशन का स्टेरिंग गुमती रही और जब कंपनी को बहुत सारे इस साबुन के ओडर आये 19th century तद लिक्विड साबुन का आविश्कार नहीं किया गया था लेकिन 1865 में विलियम सेपर्ड ने साबुन के लिक्विड वर्जन का पेटर्न कराया और 1898 में बीजे जोंसन ने पाल्म एंड ओलिव के तेल से बना साबुन देवलोप किया उनकी कंपनी बीजे जोंसन सोब कंपनी ने उस सबर पामोली ब्रांड साबुद वेस किया था साबुन के कुछ फेक्स जानने से पहले अगर आपने होमस्टेड चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो और बेला अगरान में एक फैमली है जो साबुन का बिजनेस ओपरेड करती है जिन्नोंने एक वेसाबुन डेवलोप किया है जिसे आप एक बर यूज करने से पहले दो बार सोचेंगे ये साबुन का नाम है कतरोप और साबुन को सोने और हीरे के पावडर से फ़निस किया जाता है इसलिए इसकी एक साबुन की कीमत दो जार आट सो डोलर है यानि कि इंडियन रुपेस में यह हो जाएंगे दो लाख नो सो असी रुपे जो कि एक साबुन के लिए बहुती महेंगी प्राइस है लक्स साबुन के बारे में तो आपने जरूर शुना होगा लेकिन Luxe Saboon के ये fact के बारे में आपने नहीं सुना ओगा दुनिया का एक लोता है साबुने Luxe Brand जिसने कई मैला को सिर्फ ads में दिखा दिखा के उन्हें celebrity बना दिया है आप सभी को पता हो या ना हो लेकिन इस fact के बाद आप सभी को पता होगा कि दुनिया में हर साबुन से हाथ दोने के benefit के बारे में जागरुगता और समझ बढ़ाने के लिए October 15 को Global Hand Washing दे हर साल मनाया जाता है आप सभी ने notice किया होगा कि जब भी आँखों में साबुन जाता है तो आपको जलन पेदा करता है क्योंकि इसमें sodium मिलाया होता है वैसे sodium तो हमारे आसू में भी होते है लेकिन आसू बाहर आने पर जलन पेदा नहीं होती तो ये भी एक साबुन का fact है तो दोस्तो बस आज के invention के वीडियो में इतना ही मुझे उम्मीद है कि यहापे आपको कुछ जानने को मिला होगा वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को जरू दबा दे ताकि होमस्टेट के आने वाली हर एक वीडियो के अपडेट आपको सबसे पहले मिले मिलता हूँ अगले अपते एक 9 मंस्टेट के वीडियो में तब तक के लिए सेफ रहिए हैपी रहिए अपने आज बाजो सफाई रखे नियमो का पालन करे और ओनेस्ट बने